Hello friend, welcome back to my channel. तो मैं कुछ दिन पहले Sarojini market गई थी और वहाँ पे मैं कैब से गई थी। तो मुझे इतना तो नॉलेज नहीं है कि आ, कितना शॉप नंबर है या कौन सा क्या गेट है, पर मुझे जो भी जितना लगे वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो कैब से जाने के बाद ही सामने कुछ कुछ शॉप था। एक शॉप से मैंने कुछ इयररिंग लिया है तो वो मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई। तो सामने ही ये जो शॉप है यहाँ पे बहुत ही सुंदर सुंदर जो रिंग होता है वो मिल रहा था और ये सब था फिफ्टी रुपीज़ का। और इसके अलावा भी बहुत सारा रिंग यहाँ पे था और छोटा छोटा जो इयरिंग आपको दिख रहा है ये सब बीस तीस रुपए का था। तो मैंने यहाँ से मेरे हाथ में जो रिंग आपको दिख रहा है तो मैंने ये लिया है जो मिडिल फिंगर में है, ये मुझे बहुत पसंद आया और बहुत ही अच्छा अच्छा कलेक्शन था। फिफ्टी रुपीज़ में मुझे तो लगा कि बहुत ही अच्छा एक डील है। और ये सब जो भी आपको रिंग दिख रहा है ये सब बीस रुपए का है। और सामने ही ये लेडी ऐसे जो नेक पीसेस है वो लेके बैठी है। तो ये इनका जो प्राइस है वो एक एक लोगों के पास एक एक टाइप का है, मतलब कोई सौ ले रहा है तो कोई दो सौ, ढाई सौ या कोई कोई ज़्यादा भी ले रहा है। तो यहाँ पे आ, हम जब गए थे तब Winter कलेक्शन ज़्यादा था, समर कलेक्शन नहीं था, क्योंकि उस टाइम पे दिल्ली में थोड़ा थोड़ा सर्दी हो गया था, मतलब अभी के टाइम पे तो सर्दी आ ही गया है। तो Winter कलेक्शन जो था वो ज़्यादा था समर कलेक्शन से। आ, तो सामने यहाँ पे सौ रुपये का आपको स्वेटर दिख रहा है, तो इसमें आपको थोड़ा ढूंढना पड़ेगा। सौ में भी अच्छा अच्छा कलेक्शन आपको मिल जाएगा। तो मैं यहाँ से नहीं लिया, पर सामने एक शॉप था वहाँ पे जो सौ का जो स्वेटर था वो बहुत ही अच्छा था। तो मैं जो जो भी कुछ लिया है उसका हॉल video बहुत जल्द लेके आऊँगी। मैंने बहुत कुछ लिया है और मेरे हस्बैंड के लिए भी आ, उन्होंने भी कुछ चीज़ लिया है, फिर घर के लिए भी बहुत कुछ लिया है। तो वो मैं अलग अलग से दिखाऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा सामान है, एक बार में शायद ना हो पाए। तो यहाँ पे जो है कि बहुत कम प्राइस में बहुत सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। सौ, तीस, सिक्सटी रुपीज़ में भी यहाँ पे अच्छा अच्छा चीज़ है, पर आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। और स्वेटर में जो होता है बहुत स्वेटर देखने में तो अच्छा होता है, पर वहाँ पे कुछ कुछ जो होता है कि छेद होता है, होल होता है या कहीं से फटा हुआ होता है तो वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। आप कुछ भी सामान लो, आपको अच्छे से देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लॉन्जरीज का भी एक शॉप है। तो ये जो है ये एक्चुअली में यहाँ पे भी मिल जाता है, इसीलिए मैं नहीं लिया। और ये आपको तो पता ही है, ये ये जो क्लिप है ये अभी बहुत फेमस है। तो ये जो प्राइस बोल रहा था ये थोड़ा ज़्यादा ही था, इसीलिए मैंने नहीं लिया है। आपको मीशो या ऑनलाइन भी मिल जाएगा उसी रेट में। तो आ, सामने ही एक शॉप था, वहाँ पे ये सौ रुपये का स्कर्ट था और ये तो जूते, फिर फ़ोन का कवर, यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ गर्ल्स के लिए है, आपको बॉयज़ के लिए भी मिल जाएंगे, बच्चे के लिए भी मिल जाएंगे। फिर घर का जो भी सामान लगता है वो सब यहाँ पे मिल जाता है। तो फ़ोन का जो कवर है, आपका जो मॉडल है वो आप अगर बोलते हो तो आपको वो दिखा देंगे। और ज़्यादा प्राइस नहीं है, सब सौ डेढ़ सौ के अंदर ही है। और ये सब बैग भी थे, पर बैग का जो कलेक्शन था वो हमारे यहाँ पे भी मिल जाता है। तो कुछ कुछ चीज़ ऐसा था जो कि हमारे यहाँ पे भी सेम प्राइस में या तो बीस पचास रुपये ज़्यादा करके यहाँ पे भी मिल जाता है। जैसे ये सब ब्रालेट और ये सामने जो जूता है ये सब यहाँ पे भी मिल जाता है सेम प्राइस में। तो वो सब मैंने नहीं लिया है, जो चीज़ यहाँ पे नहीं मिलता है मैंने वही सब लिया है। तो सामने ही एक लेडी थी जो ज्वेलरी लेके बैठी थी, तो इनके पास भी बहुत अच्छा कलेक्शन था। पर वही कुछ कुछ जो लेडी है वो थोड़ा ज़्यादा प्राइस बोल रही थी, वो कम नहीं कर रही थी, तो मैंने नहीं लिया है। बाद में हमें कुछ कुछ जगह पे कम प्राइस में भी मिल गया था। तो हाँ, मैं मंडे नहीं गई थी क्योंकि सभी को पता है कि Sarojini में मंडे जो मार्केट होता है वो ज़्यादा अच्छा होता है, कम प्राइस में मिलता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लड़कों का भी कलेक्शन अच्छा अच्छा है। मैं बहुत अच्छे से क्लिप नहीं ले पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ था। मतलब कोई अगर शॉपिंग कर रहा है और उसके साथ साथ video लेना ये बहुत ही मुश्किल हो रहा था मेरे लिए। और कुछ कुछ शॉप में video करने नहीं दे रहे थे, मुझे नहीं पता, तो वो पॉसिबल नहीं था। मुझसे जितना भी हुआ मैंने कैप्चर किया है। और कुछ कुछ चीज़ जो मैं पहले से देख के गई थी पर वहाँ पे मुझे नहीं मिला, जैसे कुछ कुछ ज्वेलरी होता है वो मुझे वहाँ पे नहीं मिला है। फिर जो श्रग होता है वो भी मुझे नहीं मिला। तो सामने ही जो ब्रालेट वो सब बिक रहा था। और ये जो है ये जीन्स का जैकेट है जो डेनिम जैकेट। तो मैंने एक डेनिम जैकेट लिया है पर यहाँ से नहीं, और सेम प्राइस का ही था। आपको यहाँ पे जो प्राइस है वो तो ज़्यादा करके बोलते हैं, पर आपको बार्गेन करना है तो बहुत ज़्यादा भी बार्गेन मत करना। कुछ कुछ जो शॉप है वो तो देख मतलब <laughs> इतना कम कर देते हैं कि दोबारा बात ही नहीं करते हैं। तो तो आप एक प्राइस बोलना, फिर उनको जितना भी हो सके वो कम कर देते हैं। और सच्ची बताओ तो बहुत ही कम प्राइस में बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन मुझे यहाँ पे मिला। यहाँ पे सब कुछ चीज़ ही बहुत ही कम प्राइस में है, तो क्वालिटी भी ठीक ठाक होता है। तो मैं तो बाद में दिखा दूंगी कि मैंने क्या क्या लिया है। तो आ, सामने ही एक शॉप था जहाँ पे आ, ये जो पाउच होता है ये वो लोग सेल कर रहे थे। और जो पाउच है वो सौ एक सौ बीस का लिया है और थ्री का सेट था। यहाँ पे जो भी पाउच था बहुत ही अच्छा अच्छा कलेक्शन था। और ऐसा नहीं है कि एकदम जो स्टिच है वो भी खुल के आ रहा है, ऐसा नहीं है, मैं बाद में दिखाऊंगी। तो आप अगर यहाँ से पाउच लेना चाहते हो तो डेफिनेटली ले सकते हो, हर एक साइज़ का पाउच आपको मिल जाएगा। और ये फ़ोन का कवर, अनुदी यहाँ से फ़ोन का कवर लिया है और सभी ने यहाँ से फ़ोन का कवर जो है वो भी लिया है। फिर टेम्पलेट ग्लास जो होता है वो भी यहाँ पे अच्छा मिल रहा था। और ये जो जूता है ये सब अगेन यहाँ पे भी मिल जाता है दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ इसी प्राइस में। तो मैंने जूता नहीं देखा, ज़्यादातर जो लेना था वो ड्रेस जो था वही था, और जो Winter कलेक्शन वही मैंने ज़्यादातर लिया है। फिर ज्वेलरी जो है वो भी यहाँ पे बहुत कम प्राइस में मिल रहा था। और अगर आप शॉप के अंदर जाते हो तो शॉप के अंदर भी आपको बहुत कुछ मिल जाएगा। अच्छे अच्छे जो टॉप होते हैं जो हम लोग मीशो पे या ऑनलाइन देखते हैं वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ ये जो लेडी है इन्होंने पहले हमें इन सब का प्राइस ढाई सौ बोला, फिर हमने बोला कि सौ में मुझे चाहिए, तो हम सभी ने सौ में ये जो ज्वेलरी है वो सब लिया। और यहाँ पे बहुत टाइप के इयररिंग है, मतलब कौन सा छोड़ के आप कौन सा लोगे ये आपको लगेगा। तो हाँ, ये जो इयररिंग है ये मैंने सबसे पहले लिया था, तो वो क्लिप बाद में आ गया। मतलब इंटर करने के बाद सबसे पहले मैंने ये जो इयररिंग है ये लिया था और इसका प्राइस आई थिंक थर्टी या फिफ्टी कुछ लिया है। तो आपको इस टाइप का ड्रेस जो है वो भी मिल जाएगा और ये सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का है, पर आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्योंकि कुछ कुछ का साइज़ इतना ज़्यादा लॉन्ग है या बड़ा है कि वो आपको फिट नहीं आएगा। और कुछ कुछ का जो फिट है वो मतलब बहुत ही छोटा आता है, तो वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, नहीं तो आपको कम प्राइस में भी बहुत अच्छा अच्छा चीज़ मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे बच्चों के लिए भी जो सॉफ्ट टॉय होता है वो भी मिल मिल जाएगा आपको। तो सामने ये हंड्रेड रुपीज़ का टॉप है, तो वो ये जो टॉप है वो हमें यहाँ पे भी मिल जाता है, इसीलिए मैंने नहीं लिया है। और मैं जब गई थी तब ग्यारह या साढ़े ग्यारह बज रहा था और उस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा भीड़ था। और हम लोग बैक किए तब शायद साढ़े सात या आठ बज रहा था। और पता नहीं वहाँ पे जाके हमें भूख भी नहीं लगा। हम लोग मतलब वहाँ पे जाके एकदम पागल हो गए थे कि इतना ज़्यादा, इतना कुछ इतना कम प्राइस में मिलता है। तो बहुत ही अच्छा एक शॉपिंग करने का जगह है। और सच में अभी तो ये लग रहा है कि दिल्ली वालों का तो मतलब नसीब बहुत ही अच्छा है। और सिर्फ Sarojini नहीं, यहाँ पे बहुत सारा मार्केट है, पर आ, हम लोग इतना तो नहीं जा पाए। फ़िलहाल Sarojini और एक Palika Bazar जो मार्केट है वहाँ पे गई थी, तो उसका जो भी video है मैं थोड़ा सा ही लेके ले पाई, तो उसका भी जो video है वो मैं लास्ट में दिखा दूँगी। तो यहाँ पे बच्चों का भी जूता जो है वो मिल जाता है और बहुत ही ट्रेंडी ट्रेंडी जूता आपको मिल जाएगा जो आपको ऑनलाइन मिलता है। और ये सॉफ्ट टॉय भी बहुत अच्छा अच्छा था, रास्ते के सामने था, तो आप इसको घर जाके थोड़ा सा क्लीन करके फिर यूज़ कर सकते हो, वो बेटर होगा। और हाँ, मैं कैमरा ऐसे ही कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ था और सब धक्का दे के मुझे भाग रहे थे, तो इतना नहीं हो रहा था। तो मेरा जो कैमरा करने का, शूट करने का जो प्रोसेस है <laughs> वो प्लीज़ सॉरी, क्योंकि मैं इतना अच्छा नहीं कर पाती हूँ। और मेरा जो ट्राइपॉड है वो भी वहाँ पे टूट गया था, तो मैं उसका भी यूज़ नहीं कर पा रही थी। और एक साथ साथ मैं कैमरा करना और चीज़ लेना, ये दोनों मेरे साथ नहीं हो रहा था। और उसके साथ साथ मेरे पास बैग भी था, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम था। तो यहाँ पे हंड्रेड का स्वेटर जो है वो देख रहे हो, एकदम पतला से मोटा सब कुछ आपको मिल जाएगा। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि यहाँ पे आ, मतलब कुछ फटा हुआ ना हो। तो ये एट्टी का है और एट्टी का हिसाब से ये बहुत ही सुंदर है। तो मैंने आ, कुछ कुछ ड्रेस जो है वो थर्टी एट्टी का भी लिया है। यहाँ पे शॉर्ट जो स्कर्ट है वो बहुत ही अच्छा कलेक्शन था। अगर कोई शॉर्ट स्कर्ट हर टाइम पहनते हैं तो उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। पर मैंने स्कर्ट नहीं लिया क्योंकि मैं शॉर्ट स्कर्ट इतना ज़्यादा तो नहीं पहनती हूँ, इसीलिए मैंने शॉर्ट स्कर्ट नहीं लिया है। पर तीन चार मैंने लॉन्ग स्कर्ट लिया है जो कि टू हंड्रेड में था और वो बहुत ही अच्छा मिला है।
फिर यहाँ पे एक शॉप था, ये तो मैं देखती हूँ अभी ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, मतलब हर किसी के पास शायद इस टाइप का जो इयरिंग होता है वो होगा ही। तो मैंने ये जो है इस टाइप का एक लिया और सभी ने एक एक अलग अलग टाइप का लिया है और इतना अच्छा कलेक्शन था, मतलब मुझे लग रहा था कि किसको छोड़ के क्या लूँ, पर मैंने कंट्रोल किया। आ, फिर मैंने एक ही लिया शायद यहाँ से। आ, फिर यहाँ पे आपको इंडियन भी बहुत सारा कलेक्शन मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वेस्टर्न ड्रेस ही मिलता है, इंडियन में भी आपको कुर्ती, आ, फिर जो शरारा होता है, सलवार कमीज़, ये सब मिल जाएगा। यहाँ तक कि जो साड़ी, लहंगा, ये सब भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और कुर्ती का प्राइस जो था वो थ्री हंड्रेड, थ्री फिफ्टी इसी टाइप का था। और ये जो ज्वेलरी है, यहाँ का जो कलेक्शन था वो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। पर ये ऊपर जो गोल देख रहे हो करे टाइप का, ये मुझे लेना था। मैंने एक video में देखा था कि ये सौ में आ, किसी ने लिया है, तो मैंने यहाँ पे प्राइस पूछा, उसने उन्होंने बोला कि नाइन फिफ्टी का है और आ, उन्होंने फाइव हंड्रेड के नीचे नहीं बोला, तो मैंने आ, नहीं लिया इसको। और फिर ये सब करते करते रात हो गया, उसके बाद मैंने ज़्यादा शूट भी नहीं, नहीं किया। आ, फिर रात के टाइम पे, मतलब रात मतलब शाम के टाइम पे हम लोग गए। मतलब उस टाइम पे भी हम लोग शॉपिंग करना बंद नहीं किए। तो ये जो भी शॉप है, ये यहाँ पे आपको इंडियन बहुत सारा ड्रेस मिल जाएगा। मैं इन सब शॉप के अंदर तो नहीं गई क्योंकि मुझे टॉप इतना ज़्यादा नहीं लेना था और जो इंडियन जो भी कलेक्शन है वो मुझे इतना ज़्यादा तो नहीं लेना था, इसीलिए मैंने अंदर तो मैं नहीं गई। पर आपको यहाँ पे अच्छा अच्छा साड़ी लहंगा भी मिल जाएगा। और लड़कों का भी जीन्स, टी शर्ट, फिर शर्ट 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 जो होता है वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आ, मेरे हस्बैंड ने भी आ, दो शर्ट शर्ट लिया है। आ, उनका जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा ऐसा तो नहीं है कि बहुत अच्छा है, पर ढाई सौ तीन सौ रुपये में आपको अच्छा अच्छा मिल जाएगा। और हाँ, गर्ल्स का यहाँ पे ट्राउज़र जो है वो हंड्रेड फिर वन फिफ्टी में मिल जाएगा। और जीन्स जो है वो टू हंड्रेड में मिल जाता है। पर जीन्स का जो प्रॉब्लम मुझे लगा कि जीन्स का साइज़ इशू हो सकता है, क्योंकि हर एक का बॉडी टाइप जो होता है वो अलग होता है।
तो आपको अगर पसंद आए या आपको अगर आपका फिट ठीक ठाक से आता है तो आप यहाँ से जीन्स भी ले सकते हो, क्योंकि टू हंड्रेड रुपीज़ में जो भी जीन्स यहाँ पे मिल रहा था वो वाकई में बहुत ही अच्छा था, क्योंकि बाहर आपको टू हंड्रेड में इतना अच्छा जीन्स नहीं मिलेगा। और हाँ, और एक चीज़ यहाँ पे ये जो बैग है ये बहुत ज़्यादा बिकता है। आ, ये सिक्सटी सेवेंटी इसी प्राइस में बोलते हैं। और इनको पता है कि यहाँ पे लोग आके इतना शॉपिंग करते हैं कि जितना भी बैग लेके आए उनको एक एक्स्ट्रा बैग लगेगा ही। तो ये बैग बहुत, मतलब हमें तो सभी ने एक एक करके ले लिया, एक दो करके ये बैग। मैं तो घर से बहुत सारा बैग लेके गई थी, पर फिर भी वहाँ से एक मुझे बैग लेना पड़ा। और आ, कुछ चीज़ मैं बता देती हूँ कि यहाँ पे जो लोग हैं ना, कुछ कुछ लोग सामने एकदम मुंह के सामने आके आपको ये बेल्ट और आ, कुछ कुछ लोग वॉच, फिर परफ्यूम, इसी टाइप का कुछ कुछ चीज़ आपको हर टाइम आके ऐसे बोलते रहता है। तो वो थोड़ा सा मेरे लिए अनोइंग थिंग था, क्योंकि एकदम मुंह के सामने आके वैसे बोल रहे थे। आ, तो छोड़ो उन सबको। यहाँ पे जो इयरिंग था वो हंड्रेड में बहुत ही सुंदर इयरिंग था, मुझे लेने का मन था पर मैंने सोचा कि बाद में आके लेंगे। ये मैं नेक्स्ट डे गई थी, मतलब हम लोग जिस दिन बैक कर रहे थे उस दिन सुबह जाके मैंने एक ब्लेज़र लिया है, उसको लेने के लिए फिर से मैं उस दिन गई और उस दिन भी मैंने कुछ दो तीन चीज़ ले लिया। तो उस दिन हम लोग बारह बजे गए थे शायद, थोड़ा ही टाइम मिला क्योंकि हमारा ट्रेन था। तो बस जो भी ज़रूरत का सामान था वही हमने लेने गई थी मैं, हम सभी ने गए थे। तो आपको इस शॉप, मतलब जो शॉप लगा हुआ है उसके अंदर भी आप जा सकते हो, वहाँ पे भी आप बार्गेन कर सकते हो, पर वहाँ पे ज़्यादा बार्गेन नहीं करता है क्योंकि उनका जो कलेक्शन होता है वो तो बहुत ही अच्छा होता है और जो क्वालिटी होता है वो भी अच्छा होता है। तो बाहर जो मिल रहा है वो आपको सौ दो सौ में मिल जाएगा जाएगा। अंदर जो है वो आपको थोड़ा सा कॉस्टली मिलता है, मतलब तीन सौ से पाँच सौ के अंदर ही मिलेगा, पर उनका जो क्वालिटी होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। आ, मैंने यहाँ पे जाके ज़्यादातर जो है ज्वेलरी ज़्यादा ख़रीदा है, क्योंकि ज्वेलरी का कलेक्शन जो कलेक्शन जो था वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। और ड्रेस भी मैंने लिया है, पर नॉर्मली ड्रेस जो है यहाँ पे भी मिल जाता है और आ, बाकी तो मिल ही जाता है। और ग्राफिटी लेन भी मैं गई थी तो उसका मैं क्लिप आगे थोड़ा सा देती हूँ। पर ग्राफिटी लेन में जो ब्लेज़र या कोट, ये लॉन्ग कोट स्वेटर ये सब है, इनका प्राइस वो लोग तो बहुत ज़्यादा बोलते हैं। मतलब आ, कोई कोई तो बारह सौ पंद्रह सौ बोलते हैं, पर आप दो सौ या तीन सौ से ज़्यादा मत बोलना, वो लोग मान जाते हैं। ग्राफिटी लेन का यही एक अच्छा बात है कि वो लोग आपको आ, मतलब बैक नहीं कराते, मतलब चले जाओ या कुछ, वो लोग ठीक देते हैं, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा करके वो लोग दे देते हैं। ज़्यादा तो प्राइस करते हैं पर 200-300 में आपको मिल जाएगा। मैं जैसे 200 में सारा जो भी सामान है वहाँ से लेके आई हूँ। और रास्ते में ऐसे ऐसे आके आपको बहुत कुछ आ, मतलब सेल करते हैं, जैसे मैट, फिर फ्रिज के लिए कवर, वॉशिंग मशीन का कवर, फिर कोई कोई आके टैटू करो टैटू करो, बहुत ज़्यादा मतलब इतना ज़्यादा लोग ऐसे बोलते हैं, पता नहीं। फिर देखो ये सनग्लासेस, और तो क्या होता है कि सामने आके ऐसे बोलते हैं ना तो थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है, पता नहीं। हाँ, तो ये जो शॉप है यहाँ पे सेरेमिक का जो भी सामान है बहुत ही अच्छा मिलता है। मैं तो दो तीन लेके आई हूँ और इसका जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा नहीं बोलते हैं, 200-300 में आपको बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन मिल जाएगा सेरेमिक का। और आपको तीस या सिक्सटी रुपये रुपीस में भी बहुत अच्छा टॉप या ड्रेस ये सब मिलता है, पर वही आपको थोड़ा सा चेक करके लेना पड़ेगा। मैं एक थर्टी रुपीज़ का टॉप लेके आई हूँ, पर वो मेरे लिए नहीं है, मैं अपनी सिस्टर को दूँगी। और एक जो ट्राउज़र है वो हंड्रेड रुपीज़ में मिल गया है, वो भी मैं अपनी सिस्टर के लिए लेके आई हूँ। तो आपको इस टाइप का जो कुर्ती के साथ जो प्लाज़ो होता है उस टाइप का भी सेट मिल जाएगा डेढ़ सौ दो सौ रुपये में। फिर जो पतला पतला ब्लैंकेट देखा ये सब इन सब का प्राइस जो है वो थ्री फिफ्टी बोल रहे थे। और मैंने तो ज़्यादा ये सब नहीं देखा क्योंकि इतना मोटा मोटा चीज़ वहाँ पे लेके जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पे जो बेल्ट था ना वो मुझे अच्छा तो लगा, पर इसका जो प्राइस था वो लोग कम नहीं कर रहे थे, मतलब साढ़े तीन सौ का साढ़े तीन सौ ही बोल रहा था, थोड़ा भी कम नहीं किया, पता नहीं क्यों। और जूता ये सब तो मैंने नहीं देखा। बैग जो है ये सब जो टोट बैग जिनको बोलते हैं अभी जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड पे है, ये सब बैग का प्राइस जो है वो साढ़े तीन सौ बोल रहा था, पर मैंने बैग नहीं लिया है।
यहाँ पे मैं बहुत जल्दी जल्दी जो है वो कैमरा को मूव कर रही हूँ क्योंकि इस जो लेन, यहाँ पे जो लेन है यहाँ पे मुझे एक चीज़ देखना था। मैंने एक ब्लेज़र लिया है तो मैं पहले जिस दिन आई थी उस दिन देख के मुझे बहुत पसंद आया था। फिर उस दिन मुझे फाइव हंड्रेड बोला था तो मैंने दो सौ ढाई सौ बोला पर उन्होंने माना नहीं तो मैं आ गई। फिर घर आने के बाद मेरा मन बहुत ज़्यादा दुख हो गया था कि अरे इतना अच्छा एक पीस मिल रहा था मैंने नहीं लिया। तो आ, मेरे हस्बैंड ने बोला कि जाओ आ, अगर पाँच सौ भी बोलता है अगर आप तुमको पसंद है तो तुम लेके आओ। तो वही लेने के लिए मैं नेक्स्ट डे फिर से गई थी। आ, मेरा तो टारगेट यही था कि वो मुझे लेना है तो इसीलिए मैं वो जो शॉप है उनको ढूंढ रही थी। मुझे आ, मैं थोड़ा सा भूल गई थी कि किस साइड में है या कौन सा शॉप है, ऐसे तो मुझे इतना याद नहीं आ, रहता था आ, क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम गई हूँ। तो यहाँ पे देखो बेल्ट का कलेक्शन आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। आ, और मैं जो जहाँ से ब्लेज़र ये सब लेके आई हूँ वो जो बिक्सी का लेन है, बिक्स बिक्सी के सामने जो रास्ता है उसी साइड में। और हाँ, यहाँ पे मैं मैं जब पहले जाने से पहले video देखती थी तो यहाँ पे जो श्रग होता है ना वो टू हंड्रेड में दिखा रहा था, पर मैं पूरा मार्केट घूम लिया, मैं टू हंड्रेड में कहीं पे उतना अच्छा जो फ्लोरल प्रिंट का जो श्रग होता है वो मुझे नहीं मिला। थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का मिला टू हंड्रेड रुपीज़ में। और जो अच्छा अच्छा था उनका प्राइस साढ़े तीन सौ बोल रहा था और उन्होंने थोड़ा भी कम नहीं किया। तो आ, सामने ही बिक्सी के साइड में ही आ, एक शॉप था, वहाँ पे नेट का जो ड्रेस है वो बहुत ही सुंदर सुंदर मिल, मिल रहा था। कोई अगर वेलवेट का टॉप जो है वो सब पहनना पसंद करता है तो बिक्सी के पास ही एक शॉप लगता है, तो आप वहाँ पे ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे आके सभी नाइट ड्रेस जो होता है वो बाय करते हैं। जो लोग video देखते हैं या ये सब खबर लेते हैं उनको पता है, पर मैं नहीं लिया क्योंकि जो ड्रेस है वो साढ़े तीन सौ का बोल रहा था और वो जो कपड़ा है वो सॉफ्ट कपड़ा नहीं था। तो मेरे हस्बैंड ने यही बोला कि इनको आप सर्दी के टाइम पे ही पहन सकते हो, रात के टाइम पे, बाकी गर्मी के टाइम पे इतना पहन नहीं सकोगे। तो मैंने मैंने क्या हम सभी ने वो नहीं लिया, थोड़ा ज़्यादा ही प्राइस लगा, पर वो लेने का मेरा बहुत ज़्यादा मन था। वो अगर टू हंड्रेड में दे देते, जो शॉर्ट होते शॉर्ट जो ड्रेस था वो अगर दे देते तो मैं ले लेती। और एक जगह पे मिल रहा था पर वहाँ पे जो कपड़ा है वो इतना अच्छा नहीं था। फिर जो कलर है वो थोड़ा सा फेड था, इसीलिए मैंने वो छोड़ दिया। नहीं तो मेरा जो चेकलिस्ट था, मैं तो जाने से पहले सब कुछ एक लिस्ट बना के गई थी कि मुझे क्या क्या लेना है, तो उसके अंदर वो भी था कि मुझे वो उस टाइप का जो ड्रेस है वो लेना है। और यहाँ पे बैग का जो शॉप है वो बहुत ही अच्छा आपको मिल जाएगा आपका बजट में। तो ये ग्राफिटी लेन है, मैं इतना दिन तक सिर्फ यूट्यूब video पे ही देखती थी, पर सच में यहाँ पे जो कलेक्शन है वो बहुत ही सुंदर है। आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप का डिफरेंट डिफरेंट कलर में आपको जो लॉन्ग कोट है इतना कम कम प्राइस में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जो मैंने पहले ही बोला कि थोड़ा ज़्यादा बोलते हैं, पर थोड़ा कम करके आप यहाँ पे ले सकते हो। तीन सौ, साढ़े तीन सौ, दो सौ में मैंने लिया है तो दे देगा।
কোনগুলো? না, এই প্যান্টগুলো হবে না, কারণ প্যান্ট প্যান্টগুলো কোমরটা সরু।
फिर यहाँ पे लॉन्ग पैंट जो है वो भी मिल रहा था। आ, फिर आने के टाइम पे यहाँ पे एक शॉप है, यहाँ पे सिक्सटी और एट्टी का कुछ कुछ शॉप था, आ, मतलब ठेला लगा हुआ था। यहाँ से मैंने एक एट्टी का टॉप लिया है, वो मुझे अच्छा ही लगा, एट्टी में अच्छा कलेक्शन था। और यहाँ पे एक शॉप था जहाँ पे लड़कों का जो शर्ट शर्ट होता है वो मिल रहा था, तो ये मेरे हस्बैंड ने दो लिया है। और इसका क्वालिटी मुझे नहीं पता अभी तक तो ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। ढाई सौ रुपये में मुझे ठीक ठाक लगा। तो आप अगर लड़कों के लिए कुछ देना चाहते हो तो ज़रूर इसको लेना। और एक बात मैं बोलती बोल देती हूँ कि यहाँ पे जो तोरण होता है ना वो बहुत ज़्यादा बिक रहा था, पर मेरा दिमाग में ये सब नहीं था कि सामने दिवाली है मैं ले लेती हूँ। तो वहाँ पे 200 में ही अच्छा अच्छा तोरण मिल रहा था। और हमारे सिलीगुड़ी में मैंने जब पूछा तो वो ढाई मतलब तीन सौ, साढ़े तीन सौ तक बोल रहा है। तो अगर आप जाते हो तो यहाँ से तोरण जो है वो आप या दरवाज़ा के साइड में लगाने के लिए ये सब चीज़ आप यहाँ से ले सकते हो, ज़रूर लेना। और यहाँ पे एक जो क्रंच होता है, मतलब जो गडर हम लोग बोलते हैं, हेयर बैंड, तो वो सब का भी अच्छा अच्छा कलेक्शन था। और फिफ्टी या टेन रुपीज़ में जो भी चीज़ है आपको मिल जाएगा। तो कुछ कुछ चीज़ जो है वो आपको यहाँ पे आके डेफिनेटली बाई करना है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि और कहीं पे इससे सस्ते में कुछ मिलता है। जैसे पाउच जो है वो हंड्रेड हंड्रेड में इतना अच्छा अच्छा मिल रहा था, मुझे नहीं पता कि कहीं और पे मिलेगा। फिर ज्वेलरी जो है वो भी बहुत ही सुंदर सुंदर है। सेकंड डे में आ, मैं तो हंड्रेड में चार जो इयरिंग है वो लेके आई। तो ये सब जो है फिर लॉन्ग कोट और टॉप ये सब आपको ज़रूर यहाँ से बाय करना है, क्योंकि बाहर आपको इतना अच्छा नहीं मिलेगा। आ, पता नहीं आपके साइड में मिलता है कि नहीं, पर मेरे यहाँ पे ये सब जो कलेक्शन है वो इतना अच्छा नहीं मिलता है। आ, फिर और एक चीज़ मैं बता देती हूँ कि कोविड टेस्ट के बारे में। तो हम लोग जिस दिन आ, पहले दिन गए थे उस दिन कैब में गए थे, पर सेकंड डे हम लोग मेट्रो में गए थे। तो मेट्रो से जो लोग आते हैं और वो लोग जब मार्केट में एंट्री करते हैं तो उनको कोविड टेस्ट के लिए बोला जाता है, पर आप कर कर भी सकते हो या नहीं भी कर सकते हो। बहुत सारे लोग ने किया, हमारा तो डबल डोज हो गया था तो मैंने हमने नहीं किया और उस दिन ही हमारा बैग था तो करके भी कोई फ़ायदा नहीं था, इसीलिए हमने नहीं किया है। और आपको मार्केट के अंदर ज़रूर मास्क पहन के रखना है, बहुत सारा रूल्स जो है वो आपको मानना ही है। तो ये है Palika Bazar. तो ये जो मार्केट है बहुत सारे लोग जानते होंगे। बेसिकली यहाँ पे आपको वेस्टर्न, इंडियन और गर्ल्स बॉयज़ दोनों का ही कलेक्शन मिल जाएगा। और ये हमने जब गए थे तब शायद साढ़े दस या ग्यारह बज रहा था, तो बहुत सारा शॉप तो ओपन नहीं था, कुछ कुछ शॉप ओपन था, पर यहाँ का जो कलेक्शन है वो बहुत ही सुंदर है। आ, मतलब बॉयज़ के लिए अगर आप कुर्ता या शेरवानी, फिर ब्लेज़र, लॉन्ग कोट, जैकेट ये सब लेना चाहते हो या वेस्टर्न जो ड्रेस होता है वो सब भी यहाँ पे अच्छा मिलता है। फिर लड़कियों के लिए भी साड़ी, लहंगा, फिर सलवार सूट और टॉप, जैकेट ये सब मिल रहा था। पर यहाँ पे एक चीज़ है कि यहाँ पे क्वालिटी आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा, मतलब Sarojini market जैसा ऐसा नहीं है, उससे बहुत ही अच्छा क्वालिटी है। तो उस हिसाब से आपका जो प्राइस है वो भी थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। आ, मतलब आप यहाँ से ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि दो सौ ढाई सौ में आपको अच्छा चीज़ मिलेगा। मिनिमम फाइव हंड्रेड का तो सामान होता ही है यहाँ पे। तो मेरे हस्बैंड ने यहाँ से एक जैकेट ख़रीदा है, आ, वो सेवन हंड्रेड में मिला है। तो वो लोग थोड़ा ज़्यादा ही बोलते हैं मतलब हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार ऐसा ही बोलता है। तो उसको कमा के आप आठ सौ या हज़ार के अंदर आपको ये सब मिल जाएगा। पर यहाँ पे कलेक्शन जैसे अच्छा है और क्वालिटी भी उतना ही अच्छा है। तो आप यहाँ पे बहुत सारा शॉप है, हम तो इतना कुछ देख नहीं पाए, पर आप अगर जाते हो तो ज़रूर ट्राई करना। फिर लड़कियों के लिए अगर जीन्स है तो आप जीन्स भी लेना है तो आप जीन्स भी यहाँ से ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे सामने जो एक शॉप है, यहाँ से हमने वो जैकेट लिया है। और लड़कों के लिए बहुत ट्रेंडी ट्रेंडी जैकेट जो लॉन्ग कोट फिर टी शर्ट ये सब मिल रहा था, आप ज़रूर यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो video मुझे पता है कि इतना अच्छे से शूट नहीं हो पाया क्योंकि मैंने बोला कि मेरा क्या प्रॉब्लम था। जितना हो सके मैंने शेयर किया है। और आप अगर दिल्ली जाते हो और टाइम मिलता है तो आप लोग ज़रूर ये सब मार्केट जो है वो विज़िट करना। और अगर आपको मेरा video अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करना। और अगर आपको कुछ भी जानना है तो आप मुझे comment कर सकते हैं, फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं और एक लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thank you for watching guys, tata.